सीता मड़ी पुलिस को मिली बड़ी सफलता, मिनी गन फैक्टरी का किया उद्भेदन, घर पर अबायत तरीके से निर्मान कर रहे हैं अगने यास्त्र, तीन अपराधी को पुलिस ने किया गर अप्तार, सीता मड़ी पुलिस के द्वारा बड़ी करवाई की गई है, सहारा था अंसारी ने प्रेस कंफरेंस करके जनकारी दिया की सहारा थाना अंतरगत किराम डिटी में मुहमद नस्रूला अंसारी द्वारा अपने पुत्र उसामात अंसारी के सयोग से घर पर अवैद तरीके से अगनेयास्त का निर्मान किया जा रहा था, साथी साथ खरीद भिक्री तता कुछ अप्राद कर्मी लूड पाट वर डकैती की घटना को अंजाम देने के लिए अवैद अगनेयास्त की खरीदारी करने मुहमद नस्रूला अंसारी के घर पर पहुँचे, प्राप्त सुचना के आधार पर थाना धक्स के द्वारा इसकी जानकारी वड़िये की गोली मार कर मोबाइल चीनी गई थी लूड़ पाट घटना हुई थी सायारा थाना छेत्र में उसी क्रम में उसके अनुसंधान में हम लोग आगे बढ़े हुए थे तो उसमें दो लड़के गिरफता दो लड़के थे इंवाल थे रोशन और अनिस जो की इस घटना क्रम क इसका उद्भेदन हुआ है इसी बीच में एक सुचना मिली थी कि सायारा थाना छेत्र के दाड़ी इस्तित्र महौन नसुरुल्ला के घर में कुछ अपरातकर्मी जम्य हुए हैं जो कि हथियार के साथ हैं और किसी बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए हैं उसी क्रम में पुलिस अदिक्चा की विशेस जो स्वेसल टीम है सदर के नित्रित में गठन की गई और उसमें जब छापे मारी की गई तो छापे मारी के क्रम में दो अपरातकर्मी पकड़े गया वहां पे जिसमें कुछ लोग भागने में सफल हुए वहां से उनके पास से दो देसी कट पांच राउन गोली खोखा बरामद हुआ उसको फर्दर जाज के क्रम में फर्दर जो हम लोग उसी में छापे मारी किये तो एक मीनी गन फैक्टरी का उद्वेधन भी हुआ मुनी गन फैक्टरी को द्वेधन से वहां से एक जैसी राइफल भी है और अन्य उपकरन जो साम कर रहे हैं कि इसमें क्या है मीनिंग फैक्टरी का तो यह पिछले एक वर से बना थे इसमें कई लोग को इनोंना सप्लाइबी किया था तो अभी हम लोग सब सब्यापन कर रहे हैं और फर्दर इसमें आगे की कारवाई की जाएगी कुल कई आइटम्स बरामद हुए हैं इस में इसमें सदर की नित्रत में हमारे डियाईउ के नॉलेज हैं राजेश हैं सुबोध हैं अन्य और भी महिला सिपाही एवं पीटीसी सिपाही सब लोग इस छापे मारी मौज़त है इन सब को लग से प्रसुत है